हेलो फ्रेंड, आज हम बताएंगे Aloo ke kabab बनाने का सबसे आसान तरीका जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होता है। आप एक बार मेरे तरीके से बना के देखें Aloo ke kabab, तो आप बार बार बनाएंगे। तो आपने क्या करना है, वीडियो को पूरा देखना है लास्ट तक, स्टेप बाय स्टेप बिना स्किप किए। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। Aloo kabab बनाने के लिए सबसे पहले आपने बॉयल आलू ले लेना है। तो हमने आलू को बॉयल कर लिया है, हमने तीन पीस आलू लिया है। सबसे पहले आपने इसको ग्रेट कर लेना है। तो आप इसको कद्दूकश कर सकते हैं, आप ऐसे डायरेक्ट फोड़ भी सकते हैं, फोड़ के आप मैश भी कर सकते हैं। तो बट हम इसको ग्रेटर में इसको ग्रेट कर लेंगे। आपने ऐसे ही ग्रेट कर लेना है जैसा कि हम ग्रेट कर रहे हैं। तो इसी तरीके से हम सारा आलू, तीनों आलू को ग्रेट कर लेंगे। तो आपने इसी तरीके से आलू को ग्रेट कर लेना है। अब आपने इसमें ऐड करना है एक पीस बारीक कटा हुआ प्याज जिसको हमने चॉप कर लिया है, आपने ऐड कर देना है। साथ में टू टेबल स्पून शिमला मिर्चा हम ऐड कर रहे हैं, यानी Capsicum, आपने चॉप Capsicum ऐड कर देना है। साथ में टू टेबल स्पून आपने ऐड करना है कैरेट यानी गाजर। अगर आपके पास गाजर शिमला मिर्चा ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। एक टेबल स्पून आपने ऐड कर देना है ग्रीन चिल्ली चॉप यानी हरी मिर्ची। साथ में आपने टू टेबल स्पून ऐड करना है कोरिएंडर यानी हरी धनिया ऐड कर देना है। हरी धनिया ऐड करने के बाद आपने इसमें ऐड करना है पुदीना। तो आप पुदीना ज़रूर डालें, इस टाइम सीज़न है पुदीना का तो मिल रहा है, इससे बहुत ही बेहतरीन फ्लेवर आता है। साथ में आपने ऐड करना है हाफ टेबल स्पून नमक, तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, ज़्यादा ना डालें। हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं Chilli flakes, आपने Chilli flakes ज़रूर डालना है। हाफ टेबल स्पून आपने ऐड करना है कुटी हुई खड़ी धनिया। साथ में आपने ऐड करना है रोस्टेड ज़ीरा, आपने ऐड करना है हाफ टेबल स्पून भुना हुआ आपने ज़ीरा क्रश करके आपने हाफ टेबल स्पून ऐड कर देना है। वन टी फोर स्पून आपने ऐड करना है काली मिर्च का पाउडर, या आप क्रश काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं चाट मसाला। अब सारे इंग्रेडिएंट डालने के बाद आपने बढ़िया तरीके से मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे मिला रहे हैं, आपने बढ़िया तरीके से मिलाना है, मैश नहीं करना है कस के, आपने बिल्कुल आराम से मिला लेना है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं हाफ टेबल स्पून देगी मिर्च यानी कश्मीरी देगी मिर्च हम इसमें ऐड कर रहे हैं, इससे बेहतरीन कबाब में कलर आएगा। तो Aloo ke kabab हम बना रहे हैं तो इसमें कलर लाने के लिए हमने कश्मीरी देगी मिर्च ऐड किया है। साथ में हम इसमें ऐड कर रहे हैं Breadcrum यानी ब्रेड का पाउडर। आपने ब्रेड को सुखा लेना है, उसके बाद आपने पाउडर बना के टू टेबल स्पून आपने ब्रेड का पाउडर ऐड कर देना है। मिक्सर में आपने पीस लेना है या आप बेलन से भी उसको पीस सकते हैं। अब आप देख सकते हैं हमने बढ़िया तरीके से मिला लिया था कबाब को। अब इसका हम कबाब का शेप बनाएंगे। तो आपने शेप कैसे बनाना है, सबसे पहले आपने हाथ में पानी लगा लेना है। पानी लगाने के बाद एक टिक्की की शेप में आपने इसको कबाब की शेप में बना लेना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे बना रहे हैं, आपने बिल्कुल इसी तरीके से बना लेना है जैसा कि हम बना रहे हैं। तो आप देख तो आप देख सकते हैं हम कैसे कबाब को बनाया। आपने बिल्कुल इसी तरीके से कबाब की शेप में बना लेना है, या आप टिक्की भी बोल सकते हैं इसको, इसी तरीके से आपने बना लेना है। तो इसी तरीके से हम सारे कबाब को बना लेंगे। आपने बिल्कुल इसी तरीके से बना लेना है। अब इसको क्रिस्पी करने के लिए हम कोटिंग करेंगे। कोटिंग बनाने के लिए सबसे पहले आपने ले लेना है एक बॉल। बॉल में आपने ऐड करना है थ्री टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर।
मकाई का आटा आपने ऐड कर देना है तीन चम्मच भर के, साथ में टू टेबल स्पून आपने ऐड करना है Maida. Maida ऐड करने के बाद आपने इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है। तो सबसे पहले आपने इसमें ऐड कर देना है ट्वेंटी फोर स्पून सॉल्ट यानी नमक, हाफ टेबल स्पून हम इसमें और ऐड कर रहे हैं देगी मिर्च, ताकि हमारा कबाब में कलर बेहतरीन आए और बढ़िया तरीके से आए। तो आप देख सकते हैं अब आपने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है, तो पानी ज़्यादा ना डालें, थोड़ा पानी ऐड करने के बाद आपने चलाना है बढ़िया तरीके से। तो आप देख सकते हैं हमारा कैसा बना है कोटिंग का मसाला, आपने बिल्कुल इसी तरीके से बना लेना है। इससे बहुत ही ज़्यादा आपका कबाब क्रिस्पी होएगा। तो अब एक एक करके आपने कबाब को इसी कोटिंग में ऐड करना है और एक्स्ट्रा जो पानी आपका इसका कबाब से निकल रहा है इसको निकलने देना है। उसके बाद आपने Breadcrum, Breadcrum जो हमने पहले आपको बताया था, ब्रेड का पाउडर आपने बना लेना, उस पर आपने इसको लगाना है। तो बढ़िया तरीके से आपने लगा लेना है। तो एक कबाब हम आपको लगा के दिखा रहे हैं, आपने बिल्कुल इसी तरीके से लगाना है, आराम से, जल्दीबाजी नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे लगा रहे हैं, आपने बिल्कुल इसी तरीके से लगा लेना है। तो इसी तरीके से हम सारे कबाब को बना लेंगे, आपने बिल्कुल इसी तरीके से बना लेना है। तो आप देख सकते हैं हमने बना लिया है सारे कबाब को। आप इसको स्टोर करके भी दो दिन रख सकते हैं। रमज़ान का महीना चल रहा है, आप इसको दो दिन आराम से खा सकते हैं, दो से तीन दिन फ्रिज में रख के। अब आपने एक पैन लेना है, इसमें आपने ऐड कर देना है तेल। तो हमने तेल ऐड कर दिया था। तेल का टेम्परेचर आपने लो रखना है, मीडियम फ्लेम पे आपने सारे कबाब को एक एक करके ऐड कर देना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे ऐड कर रहे हैं, आपने बिल्कुल इसी तरीके से कबाब को ऐड कर देना है। तो आपका टेम्परेचर ऑयल का हाई ना होना चाहिए, वरना आपका कबाब जल जाएगा, बढ़िया तरीके से पकेगा नहीं। सबसे पहले आपने मीडियम फ्लेम पे कबाब को पकाना है तीन मिनट के लिए एक साइड, उसके बाद फिर हम और पकाएंगे तीन मिनट के लिए। आपने वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना है। तो आप देख सकते हैं हमारा तीन मिनट हो चुका है, मीडियम फ्लेम पे हम पका रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हमारा कबाब बन के तैयार होएगा। अभी आप देखेंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसमें हमने गाजर और शिमला मिर्च ऐड किए, खड़े मसाले भी जो हमने खड़ी धनिया ऐड की है, Chilli flakes, इससे बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन फ्लेवर आता है। तो आप देख सकते हैं हमारा तीन मिनट हो चुका था, जिसको हमने पलट लिया था। दूसरी साइड भी हम इसको पलट ले रहे हैं। दूसरी साइड पलटने के बाद आपने गैस की फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ कर लेना है। पहले जो लो फ्लेम पे हमने पकाया छः मिनट, उसके बाद दो मिनट आपने थोड़ा सा तेज़ यानी हाई फ्लेम पे आपने कर लेना है। अगर आप घर के चूल्हे में बना रहे हैं तो आप हाई फ्लेम पे बनाएं, हम रेस्टोरेंट में बना रहे हैं तो हमारा जो चूल्हे का टेम्परेचर होता है थोड़ा सा ज़्यादा होता है घर से। तो आप देख सकते हैं हमारा कबाब बढ़िया तरीके से पक चुका है। अब एक एक करके हम इसको निकाल लेंगे प्लेट में। उसके बाद हम प्लेटर में आपको लगा के दिखाते हैं कैसा हमारा कबाब बना है। तो आप देख सकते हैं हमने प्लेट में निकाल लिया है। अब हम आपको प्लेट में निकाल के लगा के दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन हमारा Aloo ke kabab बन के तैयार हैं। आप इसको Aalu ke cutlet भी बोल सकते हैं, Aalu ke kabab या आलू के टिक्की भी आप बोल सकते हैं। बट बहुत ही बेहतरीन इसका टेस्ट है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी। अभी हम आपको दिखाते हैं कांटे चम्मच से इतनी तेज़ हम कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। अगर ये सॉफ्ट होता तो टूट जाता, इतना क्रिस्पी है कबाब, आप देख सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।